English से रिलेटेड सभी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी क्लिक करें फॉर मोर इन्फॉर्मेशन।
हेलो दोस्तों, आज का जो फ्रेज़ है वो फ्रेज़ है इट्स फॉर यू. जो मेन चीज़ है वो इट्स फॉर, ठीक है, ये आपके लिए। जैसे तब किसी का कॉल आता है तो होता है ना ऐसा कि ऐसा आपको किसी, मान लो आपकी मौसी का कॉल आ, कॉल आ गया या आपके किसी भी रिलेटिव कॉल आता है तो आप कॉल उठाते हो, फिर आप मम्मी को देते हो। नॉर्मली हम लोग बात नहीं करते हैं ना रिलेटिव से, बहुत कम करते हैं। हम तुरंत मम्मी को देते हैं या कोई और होता है घर में उसको देते हैं कि मम्मी फ़ोन आया है। तो हम क्या कहते हैं, अगर इंग्लिश में बोलना हो तो हम बोलेंगे इट्स फॉर यू, आपके लिए फ़ोन आया है, ठीक। ऐसा होता है ना कई बार। और ये अगर ऑफिस में हो तो उसको आपको फॉर्मल बोलना है, घर की तरह नहीं बोलना है, तो आप क्या बोलोगे इंग्लिश में, इट्स फॉर यू या इट्स फॉर हर, ऐसे बोल सकते हो। उसके लिए है तो हर, और लड़का है तो हिज, ऐसे हम बोल सकते हैं। इसका मतलब क्या होता है, the the caller want to speak to you. इसका मतलब होता है जो कॉलर है वो आपसे बात करना चाहते हैं। जो कॉलर वो किससे बात करना चाहते हैं, आपसे ही। नॉर्मली हम ऐसे तब कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए आप देखिए, यहाँ देखिए, याद करिए पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था इस रिसेप्शनिस्ट के बारे में, ठीक। क्या लिखा है, it's for you, it's your wife. Call आता है किसी का, मान लो तो रिसेप्शनिस्ट कॉल आता है, मान लो ये बॉस हैं, तो कह रहे हैं इट्स फॉर यू, ये आपके लिए है, ये आपकी पत्नी का, it's for you, it's your wife, ये आपकी पत्नी है, अर्थात जो कॉल पर हैं वो कौन है, वो इसकी वाइफ हैं, ठीक है, बॉस की या कोई भी होगा उसकी ये क्या है, वाइफ है, ये रिसेप्शनिस्ट कह रही है। तो वैसे ही आपको ये सीखना होगा, जब कभी किसी का कॉल आए और वो किसी और के लिए हो, आप उसको दे रहे हो तो बोलोगे इट्स फॉर यू, इस तरीके से, ठीक है ना। अगर आप उसका नाम बताना चाहते हो तो बोल सकते हो उसका नाम, अदरवाइज ऐसे ही आप बोलोगे it's for you, it's your mother, it's your brother, it's your wife, ऐसे, ठीक है। हस्बैंड भी बोल सकते हो, मतलब अकॉर्डिंग टू सिचुएशन। कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे ये देखिए, दो एग्जाम्पल और देखते हैं। Could you ask Chris to come to the phone question mark. मतलब कॉल उठाया, कॉल उठा के किसी ने बोला कि could you ask Chris to come to the phone, क्या आप कह सकते हो, यहाँ पूछना मतलब है वही है, पूछना कहना मतलब लगभग बात है कि क्या आप क्रिस से पूछ सकते हो या, या क्रिस से कह सकते हो कि वो कॉल पर आ जाए या वो फ़ोन पर आ जाए। It's for him, it's his mother, ठीक है, यह उसके लिए है, ठीक है, इट्स हिज मदर, यह उसकी माँ है। मान लो कि आप किसी का कॉल आया है, आप आपके बॉस, मतलब आपको बॉस को देना है, किसी को देना है, तो कोई जा रहा है, आपका एम्प्लॉय कोई जा रहा है, आप रिसेप्शनिस्ट हो, तो आप बोलोगे एक काम करो, मान लो कि मिस्टर वर्मा को बुला दो ज़रा, तो उनकी माँ का कॉल आया है, क्या तुम उनके माँ को बुला सकते हो, और क्या तुम मिस्टर मतलब क्या तुम मिस्टर शर्मा को या किसको किसी को बुला सकते हो, ठीक है, वो उनके लिए कॉल है, उनकी माँ का कॉल आया है। तो इंग्लिश में क्या बोलोगे, इट्स फॉर हिम या हर, डिपेंड करता सिचुएशन, इट्स हिज मदर, ऐसे हम बोल सकते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है, द फोन इज़ रिंगिंग, घंटी बज रही है, I will get it, I think it's for me, ठीक है। मान लो कंपनी है, कंपनी में क्या है, देखते हो आपकी एक आ, एक फ़ोन होता है, उसमें दो तीन एम्प्लॉय होते हैं, या नॉर्मली आप देखते हो कि घर में भी ऐसा होता है, ठीक। घर में मान लो कि आपका किसी का फ्रेंड का कॉल आया है कि भाई घूमने जाना है, ठीक, और हम सुबह सात बजे फ़ोन करेंगे, आप सुबह छः बजे तैयार हो, साढ़े छः बजे तैयार हो गए, भाई कॉल आए कॉल आएगा, जैसे ही घंटी बजी आप क्या बोलोगे कि घंटी बज रही है, कोई बोल रहा है, मान लो कोई मम्मी बोलती है घंटी बज रही है, तो बोलोगे आई विल गेट इट, मैं इसको ले लूँगा, अर्थात मैं पिक मैं फ़ोन उठा लूँगा, I think it's for me, मुझे लगता है ये मेरे लिए है, क्योंकि आपको पता है सात बजे आपके दोस्त का कॉल आने वाला है, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल आप ऐसे रिलेट कर सकते हो। इंग्लिश में अगर आपको बोलना हो तो आप इस तरीके से बोल सकते हैं, इट्स फॉर मी, इट्स, आप अपने हिसाब से इसमें प्रीपोजिशन यूज़ कर सकते, सॉरी प्रोनाउन यूज़ कर सकते हो, it's for me, it's for her, it's for my brother, it's for you, ऐसे आप कई सारे एग्जाम्पल दे सकते हो। मैं हर वीडियो में आपको बताता हूँ, कृपया एग्जाम्पल दिया करिए, तो जो भी वीडियो देखता है उसको समझ में आता है, तो प्लीज़ ये मेरा रिक्वेस्ट है, एक कम से कम एक एग्जाम्पल अपने से देने की कोशिश किया करें, ठीक है ना। तो ये मेरी आशा है कि आप ज़रूर इसका एग्जाम्पल दोगे कम से कम एक। होप आपको ये वीडियो समझ में आएगी, फ्रेज़ भी समझ में आया होगा। जल्द ही आपको हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट फ्रेज़ के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत अपना ख्याल रखिए। सभी को धन्यवाद आपने जिसने ये वीडियो देखा, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। चलिए अब वीडियो हम ख़त्म करते हैं, हम जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you so much for watching this video.